सबको नमस्कार लॉक्डाउन, सत्रा तारिख को लॉक्डाउन में काफी ढेल दी गई थी एक हफता हो गया आज एक हफते के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि स्थिती नियंतरण में है और कोई भी घबराने वाली बात नहीं है जब lockdown में धील दी गई थी हमें ये उम्मीद थी कि थोड़े से cases में बढ़ोतरी होगी lockdown में धील देने के बाद थोड़ी बढ़ोतरी हुई है लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है मुझे चिंता तब होगी जब दो बातें अगर होगी एक तो ये कि अगर मौत का आंकड़ा बहुत तेजी से अगर बढ़ने लगेगा जैसा मैं बार-बार कहता रहा कि हमें कोरोना अभी कोई आज या कल में जाने वाला नहीं है कोरोना तो रहेगा अगर कोरोना होता रहे और लोग ठीक हो कि अपने घर जाते रहें तो चिंता करने का कोई विशे नहीं है तो एक तो ये कि मौत नहीं होनी चाहिए ज़्यादा मौत के आंकड़े को हम कोशिश करके सब को बचाप सकें सब मौत के आंकड़े को कम से कम रख सकें और दूसरा ये कि जो केसिज हो रहे हैं वो इतने गंभीर केस ना हूँ कि हमारा अस्पतालों का पूरा सिस्टम बैड़ जाए कोलाप्स कर जाए अगर हमारे अस्पताल इतने मरी जाने लग गए इतने मरी जाने लग गए कि हमारा अस्पताल बैड़ जाएंगे हमारे मा लीजे beds नहीं मिलेंगे, ventilator नहीं मिलेंगे, oxygen नहीं मिलेंगी, अगर ऐसी स्थिती हो जाएगी, तब चिंता का विशे होगा. कल तक दिल्ली में 13,418 केस थे, टोटल अभी तब पॉजिटिव केस 13,418 आए, इन में से 6,540 ठीक हो गए, और 6,617 अभी बिमार हैं, तो लगबग जितने ठीक होए उतनी बिमार हैं, साड़े 6,000 ठीक हो गए, साड़े 6,000 अभी बिमार हैं, मुटा-मुटा, 261 लोगों की मौत हो गई. आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ कि आज दिल्ली में अपने अस्पतालों का क्या स्टेटस है, जो कोरोना के अस्पताल हैं, कोरोना के जो सरकारी अस्पताल हैं, उन में 3,829 बैड हैं टोटल, सरकारी अस्पतालों में 3,829 बैड हैं, जिन में 3,164 बैड में ऑक्सीजन एविलिबल हैं, मैं बार-बार ऑक्सीजन इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि करोना की कोई दवाई नहीं है, जिस पेशेंट को करोना हो जाता है, उसको एक तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और दूसरा उस ऑक्सीजन की कमी की वज़े से उसकी सांसे तेज हो जाती है, respiration rate बढ़ जाता है तो उसको oxygen देनी पड़ती है oxygen सबसे critical है ऐसे patient के लिए corona के patient के लिए जो severe patient होते हैं corona के जो मामूली symptoms होते हैं उनको नहीं जो severe patient होते है corona के उनको oxygen देने की ज़रूर पड़ती है 3829 bed सरकारी system में हैं उन में से 3164 beds पे oxygen है 3829 में से केवल 1478 bed अभी occupied हैं मोटे मोटे तोर पे अगर मैं कहूँ तो 4000 bed हैं जिस में से 1500 beds occupied हैं 5000 beds अभी खाली हैं सरकार में 5000 beds occupied है 5000 beds अभी खाली हैं सरकार के पास 200 ventilator हैं उन में से केवल 11 वेंटिलेटर अभी यूज हो रहे हैं लगबख 240 वेंटिलेटर खाली हैं तो अभी घबराने के कोई बात नहीं है प्राइवेट में 677 total bed हैं उन में से 509 भर चुके हैं कई लोग प्राइवेट में अपना इलाज कराना पसंद करते हैं सबकी अपनी अपनी इच्छा है 677 में से 509 भर चुके हैं तो ले केवल 1500 पौने 200 beds बचे हैं प्राइवेट में इसलिए कल सरकार ने कल ओर जारी करके दिल्ली के 117 प्राइवेट अस्पतालों में ओर जारी कर दिये 20% उनको अपने bed करोना के लिए रखने पड़ेंगे तो इससे प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो प्राइवेट अस्पताल है उनकी अंदर लगबग 2000 नए beds आज से available हो गया है अभी तक 677 bed थे अब 2000 extra bed प्राइवेट सेक्टर में available है तो प्राइवेट में अगर कोई अपना इलाज कराना चाता है जरूरी नहीं है जैसा मैंने कहा कि सरकार में 2500 bed खा ली है लेकिन अगर फिर भी कोई अपना प्राइवेट में इलाज कराना चाता है तो आज से 2000 और bed प्राइवेट सेक्टर के अंदर available हो जाएंगे आज प्राइवेट सेक्टर के अंदर 72 ventilator available है जिसमें से केवल 15 ventilator use हो रहे हैं तो मोटे मोटे तौर पे आज की date में प्राइवेट और सरकार मिला के 4500 बेड्स हैं जिसमें से लगबग 2000 बेड्स इस्तेमाल हो रहे हैं धाई अजार बेड्स अभी भी खाली हैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ की mostly case जो करोना के अभी आ रहे हैं वो mild हैं थोड़ा सा बुखार है थोड़ी सी खांसी है या कईयों को तो कुछ भी नहीं है पता ही नहीं चलता उनको की करोना है वो तो टेस्ट करा तो पता चला कि करोना कोई सिम्टम नहीं है अधिकतर case ऐसे आ रहे हैं जिनको फिर अस्पताल में एडमिट करने की ज़रूरत नहीं होती उनको हम घर पे ही रखते हैं और मेरी एक टीम है जो डेली उन लोगों से घर पे बाच्चित करती रहती है उनके परिवार के लोगों से बाच्चित करती रहती है उनको सला देती रहती है यह नजर रखते रहते हैं लोग की कहीं अगर वो बढ़ गया उनका करोना तो उनको फिर अस्पताल में शिफ्ट कर देंगे जैसे आज दिल्ली के अंदर तीन हजार तीन सो चौदा लोगों का घर पे इलाज चल रहा है लगबग दो हजार लोगों का अस्पताल में इलाज चल रहा है और तीन हजार तीन सो चौदा लोगों का घर पे इलाज चल रहा है जैसे मैंने बताया कि हमने प्राइवेट में कल आउडर कर दिये 117 अस्पतालों के अंदर अब 20% कैपैसिटी उनकी 20% बेड कोरोना के लिए होंगे इसी तरह से अगले 3-4 दिन के अंदर हम जी टी भी हॉस्पिटल को तयार कर रहे हैं जी टी भी हॉस्पिटल के डेढ़ हजार बेड्स सब को ऑक्सिजन बेड्स बना रहे हैं और जी टी भी हॉस्पिटल के डेढ़ हजार और बेड्स हमारे करोना के लिए तयार हो जाएंगे तो मैंने बताया आपको कि लगबग 4,000 बेड़ आज सरकार में और लड़ी करोना के हैं डेड़ हजार और हो जाएंगे तो 5,000 बेड़ सरकार में पूरी तरह से करोना के लिए डेडिकेट हो जाएंगे और कली हम लोगों ने ओरडर गिया है और लगबग 2,000 और बेड़ को ऑक्सीजन बेड़ करने के लिए तो एक तरह से हमारी पूरी तयारी है कि अगर करोना के गंभीर पेशेंट्स में अचानक उचाल आता है तो हम तयार है आज से एक हफ़ता पहले जब लोगडाउन में ढील दी गई थी तब क्या स्थिती थी और आज क्या स्थिती है सत्रा तारिक को लोगडाउन में ढील दी गई थी उस दिन टोटल पेशेंट दिल्ली में पॉजिटिव 9,755 थे आज 13,400 एक हफ़ते के अंदर लगभग 3,500 पेशेंट बढ़ गए इसी के साथ साथ एक हफ़ते के अंदर धाई हजार लोग ठीक होके घर चले गए साड़े 3,000 बढ़ गए और धाई हजार ठीक हो गए तो जैसे मैंने बदाया कि लोग ठीक भी साथ साथ होते जा रहे हैं बिमार हो रहे हैं लेकिन ठीक भी साथ साथ होते जा रहे हैं लेकिन इसकी इंट्रेस्टिंग चीज़ है साड़े 3,000 पेशेंट पिछले एक हफ़ते में नई पेशेंट आए लेकिन अस्पतालों के अंदर साड़े साथ सो साड़े सत्रा सो बेड भरे हुए थे साड़े सत्रा सो पेशेंट सत्रा तरीको अस्पतालों में थे आज दो हजार हैं धाई सो बेड केवल भरे हैं तो केवल धाई सो नए पेशेंट अस्पतालों के अंदर आए, अस्पतालों में भी ठीक हो रहे हैं, और नहीं आ रहे हैं, ठीक हो रहे हैं, और नहीं आ रहे हैं, केवल धाई सो नई बेड अस्पतालों के अंदर भरे हैं, अभी दो दिन पहले मुझे पता चला कि एक प्राइवेट हॉस्पिटल न एक मरीज गया प्राइवेट हास्पिटल में और उस मरीज को सांस की तकलीफ हो रही थी दो दिन बाद उसका अस्पताल ने टेस्ट कराया उसके एक दो दिन बाद रिजल्ट आया और रिजल्ट पॉजिटिव आया और पॉजिटिव रिजल्ट आने के बाद अस्पताल ने कह कि आप तो COVID patient है हम आपका इलाज नहीं करेंगा आप अपना बैड ढूंड लीजिए पेशन्ट अपना बैड कैसे ढूंडेगा पेशन्ट कहां जाएगा कोई भी अस्पताल इस तरह से किसी भी पेशन्ट को बाहर नहीं निकाल सकता हमने उस अस्पताल को शोकाज नोटिस जा कि वो उसको अपनी ambulance में बिठा के किसी या तो private या government hospital के अंदर उसको COVID बैड दिलवाएगा आप किसी भी पेशन्ट को इस तरह से अपने हाल के उपर नहीं छोड़ सकते एक जो मेरे सामने पता चला कि जो लोगों को तकलीफ कई बार आती है जैसे मैंने अभी बताया हमारे बास सरकार में अभी धाईल जार बैड खाली बढ़े हैं और अब दो हजार private sector में भी बैड खाली में होंगे साड़े चार हजार बैड खाली हैं लेकिन लोगों को पता नहीं चलता किस हस्पताल में बैड खाली हैं लोगों को पता नहीं चलता कहां जाएं तो इसके लिए इसस बढ़ रहे हैं mostly mild symptom वाले हैं asymptomatic हैं उनका घर में इलाज चल रहा है उनकी भी हम देखवाल कर रहे हैं और जो जो patients hospital में आ रहे हैं उनका भी हम पूरा ख्याल रखा हैं बहुत बहुत शुक्रिया